हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं class twelve mathematics chapter one inverse trigonometric function के कुछ इंपॉर्टेंट फार्मूलाज। सो आइए देखते हैं। जैसा कि आप लोगों ने क्लास टेंथ में ट्रिग्नोमेट्रिक के बारे में पढ़ा होगा, उसी का यहाँ इन्वर्स पढ़ा है guys. Inverse trigonometric functions, inverse function, domain range. Sine inverse का जो डोमेन होगा गाइस वह माइनस वन से प्लस वन होगा गाइस। जैसा कि आप लोगों ने क्लास टेंथ में ट्रिग्नोमेट्रिक के बारे में पढ़ा होगा sine thetas, cos thetas, tan theta. Sine जो थीटाज होते थे गाइस उसे डोमेन कहते हैं, और जो रिजल्ट आते थे थीटा का वैल्यू जो आता था गाइस उसे रेंज कहते हैं। साइन इनवर्स का जो डोमेन होगा गाइस वह माइनस वन से प्लस वन तक होगा। यहाँ पे क्लोज ब्रैकेट यूज़ किया गया है। क्लोज ब्रैकेट यह इंडिकेट करता है गाइस कि जो साइन इनवर्स का जो डोमेन का वैल्यू होगा वह माइनस वन से प्लस वन तक लाई करेगा, और माइनस वन भी होगा और प्लस वन भी होगा। और जो रेंज होगा साइन इनवर्स का गाइस वह माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू होगा, मतलब माइनस नाइन्टी डिग्री से plus ninety degree. Cos inverse का जो डोमेन होगा वह माइनस वन से प्लस वन तक होगा। यहाँ पे भी क्लोज ब्रैकेट का यूज़ किया गया गाइस। क्लोज ब्रैकेट यह इंडिकेट करता है कि जो वैल्यू होगा कॉस इनवर्स का वह माइनस वन से प्लस वन होगा, और वन, वन माइनस वन भी होगा और प्लस वन भी इन्वॉल्व होगा गाइस। और जो रेंज होगा वह जीरो से पाई होगा, जीरो से one eighty degree. Cosec inverse का, कॉसेक इनवर्स का जो डोमेन होगा वह रियल नंबर होगा, but minus one plus one नहीं होगा गाइस। यहाँ पे क्यों, क्यों नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे यूज़ किया गया है ये, यहाँ पे ओपन ब्रैकेट यूज़ किया गया है। यहाँ कॉसेक इनवर्स का जो डोमेन होगा वह रियल नंबर होगा गाइस, और जो रेंज होगा वह माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू होगा, जीरो नहीं होगा, मतलब माइनस नाइन्टी डिग्री से प्लस नाइन्टी डिग्री। सेक इनवर्स का जो डोमेन होगा वह रियल नंबर होगा, माइनस वन प्लस वन नहीं होगा गाइस, और जो रेंज होगा वह जीरो से वन एटी डिग्री होगा, माइनस पाई बाई टू नहीं होगा गाइस। जीरो से वन एटी डिग्री तक कुछ भी वैल्यू हो सकते हैं गाइस, बट नाइन्टी डिग्री नहीं होंगे सेक इनवर्स का जो रेंज। टेन इनवर्स का जो डोमेन होगा वह रियल नंबर होगा गाइस, और जो रेंज होगा वह माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू होगा, मतलब माइनस नाइन्टी डिग्री से plus ninety degree. Cot inverse का जो डोमेन होगा गाइस वह रियल नंबर होगा, जो रेंज होगा गाइस वह जीरो से पाई, वह जीरो से वन एटी डिग्री होगा गाइस। सो आइए देखते हैं कुछ important results, some important results. Sine inverse one by x is equal to cosec inverse x. आप लोगों ने क्लास टेंथ में ट्रिग्नोमेट्रिक में साइन का reciprocal one by cosec theta, cos का reciprocal one by sec theta पढ़ा होगा गाइस, उसी का यहाँ पे इन्वर्स के फॉर्म में पढ़ना है गाइस। यहाँ पे theta, theta reciprocal, theta, theta change होते हैं गाइस, थीटा रिसिप्रोकल होते हैं यहाँ पे, जैसे कि sine inverse one by x is equal to cosec inverse x. X का जो वैल्यू होगा गाइस वह greater than equal to one के होगा, और एक्स जो होगा वह less than equal to minus one के होगा। Cos inverse one by x is equal to sec inverse x, और एक्स का जो, एक्स का जो वैल्यू होगा वह greater than equal to one के होगा, और एक्स जो होगा वह less than equal to minus one के होगा। Tan inverse one by x is equal to cot inverse x होगा, और एक्स जो होगा वह ग्रेटर देन जीरो के होगा गाइस।
Cosec inverse one by x is equal to होगा sine inverse x. Cosec cosec inverse का थीटा रिस्प्रोकल लेंगे तो साइन इनवर्स एक्स होगा guys. Cosec inverse one by x is equal to sine inverse x और एक्स जो है वह बिलोंग्स करेगा माइनस वन से प्लस वन। यहाँ पे भी क्लोज ब्रैकेट यूज़ किया गया है। क्लोज ब्रैकेट जो है वह क्या इंडिकेट करता है? यह इंडिकेट करता है कि जो वैल्यू हो गए एक्स के वह माइनस वन से प्लस वन होंगे, माइनस वन भी होगा प्लस वन भी होगा guys. Sec inverse one by x is equal to cos inverse x होगा गाइस और एक्स जो है वह बिलोंग्स करेगा माइनस वन से प्लस वन और माइनस वन भी होगा वैल्यू और प्लस वन भी होगा guys. Cot inverse one by x is equal to tan inverse x, x जो होगा वह ग्रेटर देन जीरो के होगा गाइस। सो आइए देखते हैं result second. Result second guys, sine inverse minus x is equal to minus sine inverse x. ये यहाँ जो माइनस साइन एक्स, एक्स के साथ जो माइनस साइन लगा हुआ है गाइस वह साइन, साइन जो है यह माइनस साइन को बाहर निकाल देगा और यहाँ पे हो जाएगा sine inverse minus x is equal to minus sine inverse x, यानी साइन जो है वो मेट कर देगा, बाहर निकाल देगा माइनस साइन को और माइनस साइन इनवर्स एक्स होगा गाइस। एक्स बिलोंग्स करेगा माइनस वन से प्लस वन और माइनस वन भी होगा वैल्यू और प्लस वन भी होगा। Tan inverse minus x is equal to minus tan inverse x हो जाएगा गाइस, यानी टेन भी जो है माइनस साइन को वो मेट कर देगा, बाहर निकाल देगा तो माइनस टेन इनवर्स एक्स हो जाएगा। एक्स जो है वह बिलोंग्स करेगा real number guys. Cosec inverse minus x is equal to minus cosec inverse x. Cosec, cosec inverse जो है वो भी माइनस साइन को वो मेट कर देगा यानी बाहर निकाल देगा और माइनस कॉसेक इनवर्स एक्स हो जाएगा गाइस। एक्स मॉड एक्स का जो वैल्यू होगा वह मॉड एक्स जो होगा वह greater than equal to one के होगा और cos inverse minus x is equal to pi minus cos inverse x, यहाँ पे कुछ चेंज हो जाएगा गाइस, जैसे कि यहाँ पे माइनस हो जाता था यहाँ पे pi minus cos inverse x हो जाएंगे। Cos inverse minus x is equal to pi minus cos inverse x और एक्स जो होगा वह बिलोंग्स करेगा माइनस वन से प्लस वन। यहाँ पे भी क्लोज ब्रैकेट का यूज़ किया गया। क्लोज ब्रैकेट यह इंडिकेट करता है गाइस कि जो वैल्यू होंगे एक्स के वह माइनस वन भी होंगे प्लस वन भी होंगे और माइनस वन से प्लस वन तक लाई करेगा, जितने भी वैल्यू होंगे माइनस वन से प्लस वन के बीच। Sec inverse minus x is equal to pi minus sec inverse x, x जो है वह बिलोंग्स करेगा real number. Cot inverse minus x is equal to pi minus cot inverse x, x जो है बिलोंग्स करेगा रियल नंबर। ये दोनों सेम सेम है गाइस, या इसीलिए एक साथ लिखा गया है guys. Result three guys, result third, sine inverse x plus cos inverse x is equal to pi by two, यानी sine inverse x plus cos inverse x is equal to ninety degree और एक्स जो है वह बिलोंग्स करेगा माइनस वन से प्लस वन, यानी जो वैल्यू होगा एक्स का वह माइनस वन से प्लस वन तक होगा और माइनस वन प्लस वन भी होगा।
Tan inverse x plus cot inverse x is equal to pi by two यानी नाइन्टी डिग्री। एक्स जो है वह बिलोंग्स करेगा रियल नंबर। और cosec inverse x plus sec inverse x is equal to pi by two, mod x जो होगा वह ग्रेटर देन इक्वल टू होगा वन के। Result four guys. Tan inverse x plus tan inverse y is equal to tan inverse x plus y upon one minus x y. यहाँ पे प्लस साइन है गाइस, तो यहाँ पे भी प्लस होगा, ऊपर में प्लस होगा और ऊपर में प्लस होगा तो नीचे में जस्ट अपोजिट साइड होगा गाइस, ऊपर के नीचे जो होगा वह अपोजिट साइन होगा यानी माइनस हो जाएगा। यहाँ पे प्लस रहेगा गाइस, यहाँ पे फॉर्मूलाज पे तो यहाँ पे प्लस होगा, यहाँ पे माइनस हो जाएगा। Tan inverse x plus y upon one minus x y, x y जो होगा वह लेस देन वन के होगा। Tan inverse x minus tan inverse y is equal to tan inverse x minus y upon one plus x y. यहाँ पे माइनस साइन है गाइस, तो यहाँ पे माइनस होगा और यहाँ पे जस्ट अपोजिट उल्टा हो जाएगा ऊपर वाले के, तो यहाँ पे प्लस हो जाएगा और एक्स वाई जो होगा वह ग्रेटर देन माइनस वन के होगा। Two tan inverse x is equal to tan inverse two x upon one minus x का स्क्वायर। मॉड एक्स जो होगा वह ग्रेट मॉड एक्स जो होगा वह लेस देन वन के हो जाएगा guys. Two tan inverse x is equal to sine inverse two x upon one plus x का स्क्वायर। मॉड एक्स जो यहाँ पे भी होगा वह लेस देन वन के हो जाएगा। Two tan inverse x is equal to cos inverse one minus x का square upon one plus x का स्क्वायर। एक्स जो होगा वह greater than equal to zero के हो जाएगा गाइस। यहाँ पे जो है टेन के फार्मूला, टेन के जो फार्मूला है वह टेन के टेन के फार्मूला जो कन्वर्ट कर सकते हैं टेन साइन कॉस इत्यादि में गाइस। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फार्मूलाज थे चैप्टर टू के गाइस, जो बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से और चैप्टर सॉल्विंग के पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आप लोग इसे लर्न कर लीजिए guys. Thank you so much.